Hello and welcome to Indian life in Saudi Arabia. Hope you all are absolutely fine. ये है रास्ते इंडिया के हैदराबाद के, जो कि जा रहे हैं एयरपोर्ट की तरफ। जी हाँ, ये हैदराबाद के एयरपोर्ट की तरफ जा रहे हैं, जिसका नाम है Rajiv Gandhi International Airport. City के भीड़ भाड़ से दूर शमशाबाद में लोकेटेड है ये एयरपोर्ट, जहाँ पर हमें देखने को मिल रहे हैं खूबसूरत रास्ते, नज़ारे। क्योंकि इसे ये एयरपोर्ट का रास्ता है तो इसे डेकोरेट करना, इसे जो है मेंटेन करना तो बनता ही है। तो आप देख रहे हैं कितने अच्छे से जो है नीट लग रहे हैं रास्ते भी, काफ़ी वाइड हैं, क्लीन है और जो है साफ़ सुथरे हैं। तो यहाँ पर जो है हम जा रहे हैं वापस रियाद, यानी कि सऊदी अरब हम जा रहे हैं। वेकेशन जो हमारा था वो फिनिश हो चुका है, इसलिए अब हम वापस जा रहे हैं। तो Rajiv Gandhi International Airport से होते हुए जा रहे हैं। तो इस एयरपोर्ट के बारे में, Hyderabad airport के बारे में ईच एंड एवरीथिंग, मैक्सिमम चीज़ें जो इस वीडियो में देखने को मिलेंगी। मैं सारी ही चीज़ें जो प्रोसेस होता है जाने के लिए, कहाँ पर क्या क्या करवाना होता है, लगेज एंड एवरीथिंग, सारा कुछ इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो वीडियो के साथ बने रहें। और ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से बड़े-बड़े होर्डिंग्स लगे हुए हैं। और इंडियन एयरपोर्ट पर ये मेरा पहला वीडियो है। इससे पहले मैंने सऊदी अरब के एयरपोर्ट्स जैसे कि रियाद में किंग खालिद एयरपोर्ट और Dammam Airport के ऊपर मैंने वीडियो बनाया हुआ है। आप चाहे तो यहाँ पर देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन में, बाकी एंड स्क्रीन पर भी मैं मेंशन कर दूँगी, अगर देखना हो तो आप देख सकते हैं सऊदी अरब के एयरपोर्ट्स जो कि दम्मम और रियाद एयरपोर्ट्स हैं। और आज की वीडियो में हम देख रहे हैं यहाँ पर हैदराबाद में Rajiv Gandhi International Airport. तो ये देखिए हम बिल्कुल इसके बाहर ही पहुँच चुके हैं। बस थोड़ी देर में जो है हम यहाँ पर टैक्सी से उतर जाएंगे। पंद्रह साल पुराना ये एयरपोर्ट 2008 में जो है ओपन हुआ था। इससे पहले शमशाबाद में ये एयरपोर्ट नहीं था। पहले जो है हैदराबाद में बेगमपेट में एयरपोर्ट हुआ करता था, लेकिन उसके 2008 के बाद से यहाँ पर जो है इसे इनाग्रेट किया गया और जो पब्लिक एयरपोर्ट है यहीं पर ही है तब से अब तक। और इसे जो है ना बहुत ही बड़े एरिया में बनाया हुआ है। कंस्ट्रक्शन जो है बहुत ही बिल्कुल मतलब लेटेस्ट है और काफ़ी बड़े एरिया में ये एयरपोर्ट फैला हुआ है। और ये जो है ना इंडिया का सबसे लार्जेस्ट एरिया में फैला हुआ एयरपोर्ट है। डिपार्चर में हम आए हुए हैं और ये है बाहर का एरिया। एयरपोर्ट के बाहर कुछ ऐसा सा दिखता है Hyderabad airport. बस अब चलिए चलते हैं अंदर। और यहाँ पर देखिए यहाँ कुछ फैसिलिटी सर्विसेज यहाँ पर मिल रहे हैं। Visitors gallery, baggage transfer, valet parking और बैगेज रैप, इस तरीके से यहाँ पर जो है अलग अलग फैसिलिटीज़ मिल रही हैं। यहाँ पर वेट चेक करवाना हो तो वो वेट चेक करवा सकते हैं। बाकी जो है जो कार्टून्स ऐसे इस तरीके से होते हैं ना, तो इसे रैप भी करवाते हैं यहाँ पर। तो जो भी अगर कुछ लगेज का वेट होता है वो कुछ 23 से 25 केजीज़ के अराउंड होता है, तो उस अकॉर्डिंग हर एक एयरलाइंस का जो बैगेज का जो लिमिट होता है, वेटेज का लिमिट होता है, वो अलग-अलग होता है।
इस तरह से कार्टून्स को, बैग्स को रैप कर देने से अंदर का जो सामान है या फिर जो बैग्स है वो सेफ सिक्योर्ड रहते हैं, कार्टून मजबूत हो जाते हैं, अंदर का जो सामान है वो निकलने का या फिर गिरने का चांसेस बहुत ही कम हो जाते हैं, बिल्कुल नहीं रहते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो हैंडलिंग जो है रैश ही करते हैं, क्योंकि अंदर फ़्लाइट के अंदर डालना होता है, फिर अगेन निकालना होता है, तो इस चक्कर में जो है अगर कुछ कार्टून खुल वुल जाए तो मुश्किल हो जाती है। तो रैपिंग जो है बेस्ट ऑप्शन है, करवा लेना चाहिए। और 400 रुपीज़ जो है पर रैपिंग यहाँ पर चार्ज होता है। ये रहा सऊदी एयरलाइंस का काउंटर। हमें इसी एयरलाइंस के थ्रू ही जाना है, तो हम यहाँ पर हमारे जो लगेज है उसे ऑन बोर्ड कर रहे हैं। इस पर जो है वेट चेक किया जाता है, जैसा कि मैंने बताया, तो पहले से ही वेट तो हम बाहर भी है, वहाँ पर भी चेक कर सकते हैं। ज़्यादा होता है तो यहाँ पर सामान निकलवा देते हैं, तो उस हिसाब से जो है वेट जो है बराबर लाइए, ज़्यादा एक्स्ट्रा सामान जो है रखने की ज़रूरत नहीं होती है। बस सारा लगेज तो हमारा चला गया है, अब हम फ्री हैं। इमिग्रेशन प्रोसेस के लिए अब हमें नेक्स्ट जाना होता है और यहाँ पर जो है हमारा इमिग्रेशन प्रोसेस भी हो रहा है। पासपोर्ट पर एग्ज़िट का स्टाम्प लगने वाला है यहाँ से। Biometric impression, security check, ticket check वगैरह सारा कुछ डॉक्यूमेंट्स चेक करने के बाद हमें अंदर भेज दिया जाता है। ये सारी चीज़ें सभी लोगों को पता ही होंगी, काफ़ी सारे लोग हर दिन ट्रैवल करते ही हैं तो, लेकिन ये जो वीडियो है ये उन लोगों के लिए जिन्हें नहीं पता हो या फिर पहली बार आ रहे हो। अकेले भी काफ़ी सारे लोग लेडीज़ होते हैं या फिर कोई भी जेंट्स जो फर्स्ट टाइम ट्रैवल करते हैं तो उन्हें इन सारी चीज़ों का पता होता है तो थोड़ी सी आसानी हो जाती है। और यहाँ पर जो है ना इमिग्रेशन के बाद ये जो जो हैंड कैरीज़ होते हैं उसके लिए चेक करने के लिए इस तरीके से बास्केट दिया जाता है, तो सारा कुछ जो निकाल कर रख देना होता है, wallet, hand bag, phone, hand carries सब जो है बास्केट में रख देना होता है। और इसका जो है फिर से जो है इसको स्कैन किया जाता है। कुछ कुछ जगहों पर शूज़ बेल्ट भी बास्केट में रख देने के लिए बोलते हैं। कुछ भी जो है ना जैसे कि शार्प चीज़ें, सीज़र, नेल कटर्स या फिर बंच ऑफ कॉइन्स, ये सब ना लाएं। ये सब लाने से जो है फिर स्कैनिंग में दिक्कत हो जाती है। ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से ना फोर व्हीलर व्हीकल है, जिन्हें चलने करने में दिक्कत हो या फिर एज्ड पर्सन हो तो इस तरीके से वो भी ऑप्ट कर सकते हैं। बस अब हमारा जो है सारा कुछ सिक्योरिटी चेक एवरीथिंग सब कुछ फिनिश हो गया, सब कुछ चेक है। बस अब हमें जो है फ़्लाइट का वेट करना है। एयरपोर्ट के अंदर आ गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने सारे शॉप्स हैं, बिल्कुल शॉपिंग मॉल की तरह शॉप्स यहाँ पर मिल जाते हैं। शॉपिंग करना हो तो यहाँ पर कर सकते हैं। ये देखिए पूरा इंडियन वाइब्स आ रहा है यहाँ पर, सारा जो है ना इंडियन चीज़ें, ट्रेडिशनल चीज़ें, देखिए ढोलक वगैरह और ऐसे ही जो मूर्ति और ये कपड़े वगैरह ये सारे रखे हुए हैं यहाँ पर, इयररिंग्स, बाकी बहुत सारे जो है शो पीसेस। ये देखिए इस तरीके से कार्ड बना हुआ है, काफ़ी अट्रैक्टिव है और Hyderabad airport तो है ही अच्छा, बहुत ही नीट एंड क्लीन इसका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो भी बहुत ही मतलब डिलाइटफुल है। बाकी सारे एयरपोर्ट्स की तरह ये भी मतलब हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट में भी सारे ही चीज़ें फैसिलिटीज़ मिल जाती हैं जो कि दूसरे एयरपोर्ट्स में होती हैं। ये देखिए कुछ स्नैक्स के लिए आइटम वगैरह रखे हुए हैं, बहुत सारे शॉप्स हैं, तो यहाँ पर बैठकर भी कुछ खाना पीना और रिफ़्रेशमेंट की चीज़ें सारा कुछ मिल जाता है, तो इसमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर भूखे वगैरह है तो भी यहाँ पर जो है खाने पीने का इंतज़ाम है, बस यहाँ पर जो है थोड़ा सा कॉस्ट ज़्यादा होता है। ये जो है टॉयलेट का एरिया है और यहाँ पर जो है वेंडिंग मशीन वगैरह रखे हुए हैं, ज्वेलरीज, इयररिंग्स, एक्सेसरीज़ और ये कुछ हेयर बैंड वगैरह है। और आप देखिए इस तरीके से ये पूरा जो है <laughs> अच्छा से मतलब डेकोरेट किया हुआ है, स्कार्फ रखे हुए हैं। और ये देखिए कुछ ये पीतल के पूजा के सामान और सब हैं यहाँ पर। और मतलब जो जिन्हें भी कुछ लेना हो करना हो, बहुत सारे जैसे फॉरेनर्स भी आते हैं, उन्हें इंडिया से कुछ लेना होता है तो यहाँ पर से ऐसा ले सकते हैं। और ये देखिए कराची बेकरी, हैदराबाद का फेमस बेकरी है। यहाँ के बिस्किट्स वगैरह जो बिल्कुल बढ़िया टेस्टी बेक करते हैं। और शॉपर स्टॉप है आगे। ये है ड्रिंकिंग वाटर का एरिया, तो यहाँ पर से अगर कुछ पानी वानी पीना हो तो ये फ्रेश पानी है, पीने का पानी ही है, पी सकते हैं। ये हमारा गेट नंबर है, हमें यहीं पर ही वेट करना है अब और एक घंटे के लिए, अभी काफ़ी टाइम है। आ, कैसे भी एयरपोर्ट में जब आते हैं तो एक दो तीन घंटे पहले ही आना ही बेटर रहता है, क्योंकि पता नहीं है कैसा रहता है क्यू वगैरह, तो उस हिसाब से थोड़ा जल्दी ही आना बेस्ट रहता है। वेट करना हो तो एक आध घंटा वेट कर ले सकते हैं, लेकिन अगर लेट हो जाता है एंड मोमेंट पर आते हैं तो दिक्कत हो सकती है। और ये देखिए यहाँ पर आ, सारे लोग मतलब इस तरीके से वेट ही कर रहे हैं अपने अपने फ़्लाइट के आने का, अनाउंसमेंट का। बाहर से कुछ ऐसा सा दिखता है यहाँ पर, बाहर सारा रनवे है और फ़्लाइट्स वगैरह अपने अपने जगह पर आकर खड़े हुए हैं। ये देखिए एक फ़्लाइट है और जो भी सामान लगेज लेकर जाते हैं वो इस तरीके से गाड़ियों में भर कर लाते हैं फ़्लाइट तक और ऐसे ही अपलोड करते हैं, या फिर निकालना हो किसी फ़्लाइट से सामान तो इस तरीके से निकालते हैं। और ये देखिए एक और फ़्लाइट यहाँ पर रुकी हुई है। हम भी जो है ना थोड़ा जल्दी ही आ गए थे, तो हमारे पास भी एक आध मतलब एक डेढ़ घंटा टाइम है, तो हम भी मतलब आराम से यहाँ पर आ, सब कुछ जो है यहाँ पर आपको भी वीडियो में बता सकते हैं। अपोलो फार्मेसी है सामने, तो अगर कुछ मेडिसिन वगैरह कुछ लेना हो तो ले सकते हैं। कैफ़ेज़ हैं, इसके अलावा जैसे कि मैंने बताया फूड कोर्ट है, कुछ खाने पीने की चीज़ें लेना हो तो यहाँ पर से ले सकते हैं, खा सकते हैं। अभी जो है ना टाइम हो रहा है कुछ साढ़े तीन चार के अराउंड, तो ये जो टाइम है यहाँ पर, तो इस टाइम पे ना तो लंच मिल रहा है ना ही इवनिंग स्नैक्स मिल रहा है। तो इवनिंग स्नैक्स जो है फाइव थर्टी के बाद मिलता है और लंच जो है ऑलरेडी ख़त्म हो गया है।
और ये देखिए आलमंड हाउस है, तो यहाँ पर भी कुछ स्नैक्स लेना हो तो यहाँ से ले सकते हैं। और काफ़ी सारे लोग जो है यहाँ से स्वीट भी लेकर जाते हैं अपने रिलेटिव्स के लिए या फिर फ्रेंड्स के लिए। तो यहाँ पर ये सारा कुछ जो है अवेलेबल हो जाता है। अगर ला नहीं सके हैं हो या फिर भूल गए हो या फिर एंड मोमेंट पर मिस हो गया हो तो एयरपोर्ट में भी काफ़ी सारा कुछ मिल जाता है सामान, जैसे कि कराची बेकरी था, आलमंड हाउस है, तो यहाँ पर से भी ले सकते हैं। ये है हमारी फ़्लाइट सऊदीया, ये आ गई है। बस अब सारा जो है लगेज इसमें अंदर डाल रहे हैं। जब ये रेडी हो जाएगा, सब कुछ जो है चेक हो जाएगा, तब अनाउंसमेंट होगी तो हम अंदर जा सकेंगे। सारा कुछ डिटेल में वीडियो में मैं इसलिए बता रही हूँ कि जब कोई फ़र्स्ट टाइम आते हैं तो उन्हें जो है सब कुछ फेमिलियर सा लगे और कुछ जो है मतलब डर वर ना लगे, सारा कुछ जो है देखा देखा सा लगे। आलमंड हाउस के ये कचौरियाँ बहुत ही ज़्यादा क्रंची थे, फ्रेश थे। और यहाँ पर देखिए सीटिंग के लिए इस तरीके से अरेंजमेंट है। बाकी थोड़ा जो है पैर वैर जो सीधे करके भी अगर रेस्ट लेना हो तो वो भी ले सकते हैं। इसके अलावा जो है बिज़नेस लॉन्च अलग होता है, वहाँ पर भी खाने पीने की फ़ूड आइटम्स वगैरह मिल जाते हैं, अलग से जो सीटिंग अरेंजमेंट होता है। वॉशरूम में यहाँ पर देखिए बेबी केयर के लिए अलग से जो इस तरीके से बना हुआ है, तो जिनके जो बच्चे छोटे हैं, ब्रेस्ट फीडिंग पे है, उन लोगों के लिए जो बेस्ट है। यहाँ पर ब्रेस्ट फीडिंग चेयर रखा हुआ है, डायपर वगैरह नापी चेंज करना हो तो यहाँ पर आराम से कर सकते हैं। बहुत ही कोजी सा और बहुत ही कन्वीनियंट सी प्लेस है यहाँ पर। इसके अलावा जो है नॉर्मल जो वॉशरूम है ये, ये ऐसा सा है, इसका तो मैं ज़्यादा कुछ नहीं ले रही हूँ, क्या ही लूँ, जैसा हर जगह होता है वैसा ही वॉशरूम यहाँ पर भी है। यहाँ तक अगर आपने वीडियो देख लिया है, वीडियो अगर ज़री से भी पसंद आ रही हो तो इसे लाइक ज़रूर करें। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे ज़रूर से सब्सक्राइब भी कर दें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें, जिससे कि हमारे आने वाले Videos के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेंगे। सऊदी अरब से रिलेटेड Videos देखना हो, इन्फॉर्मेशन लेनी हो तो चैनल पर काफ़ी सारे Videos रखे हुए हैं, डले हुए हैं, चेकआउट कर सकते हैं। और यहाँ पर हमारे फ़्लाइट की अनाउंसमेंट हो गई है, पैसेंजर्स को बुलाया जा रहा है, तो हम भी जो है अब फ़्लाइट की तरफ ही जा रहे हैं। नेक्स्ट वीडियो जो है सऊदीया एयरलाइंस जो फ़्लाइट के अंदर का जो है सब कुछ जो है कैसा सिस्टम होता है, क्या कहाँ पर क्या होता है, क्या करना होता है, आ, तो उस उस पर डिटेल वीडियो है, वीडियो को देखना ना भूलें। और अब कुछ टाइम के लिए हैदराबाद को, इंडिया को करते हैं बाय बाय, क्योंकि अब हम जा रहे हैं रियाद, सऊदी अरब। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay healthy. Thank you so much for watching.